इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं MongoDB के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट की। और लास्ट वाली वीडियो के अंदर हमने MongoDB को इंस्टॉल कर लिया था और इसके बाद एक वीडियो और आएगी MongoDB के ऊपर, और ये ऑब्वियसली Node JS की ही सीरीज़ है। बट कुछ लोगों का क्वेश्चन हो सकता है कि Node JS की सीरीज़ है, आप तीन चार वीडियो MongoDB के ऊपर क्यों बना रहे हो? लास्ट वाली वीडियो के अंदर इंस्टॉल तो हमने कर लिया MongoDB, अब डायरेक्टली इसको कनेक्ट करो, यूज़ करना बताओ इसको। देखो रीज़न ये है, जब भी हम लोग किसी डेटाबेस के ऊपर काम करते हैं तो हमें उसके बेसिक कॉन्सेप्ट एटलीस्ट पता होना चाहिए, जैसे कि वो डेटाबेस है क्या, वो बैकग्राउंड में किस तरीके से काम करता है, कुछ बेसिक कमांड्स एंड ऑल। यही इस वीडियो के अंदर और नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कि बेसिक पॉइंट्स हैं क्या इस वीडियो के। सबसे पहले थ्योरेटिकल पार्ट भी है और प्रैक्टिकल पार्ट भी है। ऐसा नहीं कि प्रैक्टिकल पार्ट नहीं है, आपको प्रैक्टिकल पार्ट भी करके दिखाऊंगा। MongoDB है क्या, MongoDB SQL से अलग किस तरीके से है। यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि आप लोग SQL से क्यों कंपेयर कर रहे हो MongoDB को, डायरेक्टली ओरेकल, MySQL या फिर MySQL server से क्यों नहीं कर रहे। मैं आपको बताऊंगा इसका रीजन नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। MongoDB की कुछ बेसिक कमांड्स कि डेटाबेस किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, कलेक्शंस वगैरह क्या होते हैं उनको किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, किस तरीके से देख सकते हैं एंड ऑल। और लास्ट में जो इस वीडियो में से इंटरव्यू क्वेश्चन निकल के आएंगे उनकी बात भी करेंगे। सो, पहले क्वेश्चन के साथ में चाहते हैं कि MongoDB है क्या। ये एक पहले मैं आपको सारे पॉइंट आपको बेसिकली बता देता हूँ कि क्या क्या पॉइंट्स लिखे हुए हैं, बाद में मैं एक एक पॉइंट के ऊपर क्वेश्चंस उठाऊंगा और उनके क्वेश्चन से आंसर भी करूंगा। MongoDB एक नॉन एसक्यूएल या फिर नो sql database है। इसके अंदर डाटा होता है ना, वो टेबल्स में स्टोर नहीं करते, कलेक्शन के अंदर स्टोर करते हैं। कलेक्शन के अंदर रो और कॉलम्स नहीं होते, तो किस फॉर्म में डाटा स्टोर होता है? ऑब्जेक्ट्स की फॉर्म में। ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं? आपने जावास्क्रिप्ट और Node JS के अंदर देखा होगा कि ऑब्जेक्ट्स बना देते हैं एरे के अंदर, और सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई होता है, वैसे ही ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे बनते हैं। और डिटेल में मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर, यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स वगैरह बना के दिखाए हुए हैं, बट अभी एक एक पॉइंट पकड़ते हैं। यहाँ पे बोलोगे कि ठीक है MongoDB आपने बता दिया नो एसक्यूएल है, बट नो एसक्यूएल का मतलब क्या है? देखो ओरेकल, MySQL, MySQL server, ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज वाले डेटाबेस होते हैं। इनके अंदर एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है जिनके ऊपर क्वेरीज अप्लाई करते हैं। ठीक है, और MongoDB है नो एसक्यूएल, that means इसका कोई अपना स्ट्रक्चर नहीं होता। तो आपके पास एक नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है कि ये तो गलत चीज है कि जो इसका स्ट्रक्चर नहीं है। एक्चुअली नहीं, कुछ जगह पे गलत हो सकती है बट कुछ जगह पे गलत नहीं भी हो सकती। मैं आपको बताऊंगा कि किस क्यों गलत नहीं हो सकती। कई बार ऐसा होता है कि जब हम कॉलम्स और रोज लेते हैं ना, तो हमें कई बार एक्स्ट्रा कॉलम्स या फिर रोज चाहिए होते हैं। उस टाइम पे नो एसक्यूएल एक परफेक्ट डेटाबेस बनता है। बताऊंगा मैं आपको अच्छे से और एग्जांपल लेके, बट अभी के लिए इतने ही सब्र करो। बाद में आता है कि डाटा स्टोर होता है कलेक्शन के अंदर। आप बोलोगे ठीक है बस टेबल का नाम ही तो कलेक्शन कर दिया और कुछ अलग है क्या? हाँ, इसके अंदर अलग है। अलग क्या है इसके अंदर? कलेक्शन के अंदर रो एंड कॉलम्स नहीं होते।
जब एक टेबल बनाते हैं तो उसके अंदर रो और कॉलम्स होते हैं, यहाँ पे नहीं होते। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फिर डाटा किस तरीके से स्टोर होता है? जैसे मैंने आपको बताया ऑब्जेक्ट्स की फॉर्म में स्टोर होता है। अब यहाँ पे देखो जो एसक्यूएल होता है ना, यहाँ पे डाटा आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो रो एंड कॉलम्स हैं, ID, first name, last name, age and all, इस तरीके से स्टोर होता है। बट MongoDB में कुछ इस तरीके से स्टोर होता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन, कुछ जो बिगनर्स होंगे ये बोलेंगे नहीं हमें एसक्यूएल अच्छा लग रहा है, यहाँ पे सब कुछ परफेक्टली दिख रहा है हमें कि किस तरीके से data first name last name है, यहाँ पे हमें थोड़ा सा डाटा क्लियर नहीं है, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है। देखो मान लीजिए कि ये डाटा है, यहाँ पे यूजर का first name, last name, age, nationality, address, address to है। अब हमारे पास डेटाबेस कुछ इस तरीके से बन रहा है कि हमें नहीं पता कि आगे कितनी कॉलम्स आएंगी। हो सकता है यहाँ पे उसका email address, contact number, country code, mobile number और पता नहीं क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी यहाँ पे, और हो सकता है कि यहाँ पे एड्रेस भी ना आए। तो उस केस में क्या होगा कि हमारे बहुत से रोज एंड कॉलम्स खाली रहेंगे यहाँ पे। जो बेसिकली आप ये कह सकते हो कि जो कॉलम्स रहेंगे बहुत से खाली रहेंगे, किसी के अंदर ज़्यादा है किसी के अंदर कम है। उस केस के अंदर MongoDB परफेक्ट है। इसके अंदर चाहे एक दो कीज आए या फिर ज़्यादा आए या फिर कम आए, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारा एक अलग से हर किसी के लिए ऑब्जेक्ट बन रहा है। तो यहाँ पे कभी भी जरूरी नहीं होगा कि आपके पास हर बार परफेक्टली 10 या फिर 12 परफेक्टली की हो। अगर 3-4 कीज होंगी तो भी चलेगा, 20-25 कीज होंगी तो भी चलेगा। तो जब हमारे पास जो डाटा आ रहा है उस यूजर का, वो एक स्ट्रक्चर्ड नहीं है, अनस्ट्रक्चर्ड है, कभी ज़्यादा आता है कभी कम आता है, तो ये वाला तरीका परफेक्ट रहता है। बट जब हमारे पास डाटा स्ट्रक्चर्ड है, हमें पता है कि बस यही की डेफिनेटली आएंगी ही आएंगी, ना इससे कम होंगी ना ज़्यादा होंगी, तो हमारे पास एसक्यूएल परफेक्ट रहता है। So MongoDB most of the cases के अंदर परफेक्ट परफेक्ट इसलिए रहता है क्योंकि मान लीजिए आपको एक फॉर्म भरना है, वहां पे बहुत सारी फील्ड ऑप्शनल है, तो कुछ फील्ड आप वहां पे भर सकते हो, कुछ फील्ड आप वहां पे छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे क्या रहेगा, हमारा जो मेमोरी होगी ना वेस्ट जाएगी एसक्यूएल के अंदर काफी ज्यादा, बट MongoDB के अंदर ऐसा नहीं होगा, तो इसलिए MongoDB सही रहता है। और इसी को हम लोग बोलते हैं, इनको बोलते हैं ऑब्जेक्ट्स, और इसको बोलते हैं हम normal row and keys, row and columns. तो ये हमारी एक टेबल हो गई, ये हमारी कलेक्शन हो गई। अब आपको डेफिनेटली कंफर्म हो गया होगा कि एक MongoDB और एसक्यूएल के बीच में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। और आपके पास अगर ये क्वेश्चन है अभी भी कि हमने इसको बेसिकली जो कंपेयर करा है एसक्यूएल के साथ में क्यों करा है, बिकॉज एसक्यूएल के अंदर सारे के सारे डेटाबेस आते हैं मोस्टली, चाहे वो ओरेकल हो, चाहे वो माइएसक्यूएल हो, चाहे वो एसक्यूएल सर्वर हो, सारे के सारे स्ट्रक्चर्ड होते हैं, इसलिए मैंने एक साथ ही कंपेयर कर दिया, ठीक है। हम लोगों ने बेसिक चीजें देख ली हैं। अब बात करते हैं कि MongoDB को हम लोग चेक कैसे कर सकते हैं, देख कैसे सकते हैं। ये आपको डायरेक्टली वो दिखेंगे नहीं, जैसा कि आप डायरेक्टली कोड वगैरह देख पाते हो। तो दो तरीके होते हैं, या तो आप कमांड लाइन के ऊपर जाओ, मोंगो टाइप करो और यहाँ पे अपना डाटा जो भी है चेक कर लो। सेकंड चीज़ है जो लास्ट वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था, MongoDB का कंपास। एक यहाँ पे एक रोबोट करके भी एक जी यू आई टूल भी आता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो, बट MongoDB का खुद का है इनका MongoDB कंपास, तो मैं इसलिए इसको ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। ठीक है, सो यहाँ पे क्या होगा, आपको एक बार डेटाबेस कनेक्ट करना है। आ, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके सिस्टम में एक ही प्रोजेक्ट हो, हो सकता है आपके पास बहुत सारे प्रोजेक्ट हो और अलग अलग हर बार अलग अलग डेटाबेस हो, तो आप इसको काफ़ी ज़्यादा तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। आ, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी यहाँ पे मान लीजिए कि एक डेटाबेस आपका MongoDB पड़ा है इस पोर्ट के ऊपर, कोई और अलग से पोर्ट के ऊपर पड़ा है, यहाँ पे लोकल होस्ट है, हो सकता है आप डायरेक्टली सर्वर से कैच कर रहे हो, तो डायरेक्टली आपको यहाँ से कनेक्ट करना है। यहाँ से भी कनेक्ट कर सकते हो और यहाँ पे आप पूरा पूरा पासवर्ड वगैरह डाल के तब भी कनेक्ट कर सकते हो। मैं डायरेक्टली कनेक्ट करूंगा, ये अपने आप ही लोकल डीबी से कनेक्ट कर देता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो डेटाबेस हैं, यहाँ पे हमारे पास पूरा पूरा आ गया कि दो इस तरीके से हमारे डेटाबेस हैं। आप कमांड लाइन पे किस तरीके से चेक करोगे, देखो आने वाली वीडियोस के अंदर हम मोस्टली चीज़ें यहीं से करेंगे, बट अभी के लिए मैं एक दो चीज़ें आपको यहाँ पे बताऊंगा ताकि आपको ये पता चल जाए कि चाहे आप विंडोज़ की कमांड लाइन से कर लो, चाहे आप यहाँ से कर लो, डाटा एग्जैक्ट सेम रहेगा। बस यहाँ पे आपके पास एक यूआई टूल है, डेटाबेस वगैरह परफेक्ट दिख जाता है, यहाँ से मॉडिफाई वगैरह कर सकते हो, काफ़ी सारी चीज़ें यहीं से कर सकते हो, आपको हर बार कमांड की जरूरत नहीं पड़ेगी। और बिगनर्स के लिए तो परफेक्ट टूल है, बिकॉज बिगनर्स को बेसिकली कमांड लाइन यूज़ करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। वो कहते हैं नहीं यार बस कमांड लाइन में गलतियाँ ज़्यादा होती हैं, तो इससे अच्छा यही है कि हम लोग डायरेक्टली एक कोई जी आई टूल दे दो जिससे हम डायरेक्टली कनेक्ट कर पाएँ। ठीक है, सो वापस आते हैं यहाँ पे। ओके, ये तो इधर चला गया। सो यहाँ पे जस्ट रिफ्रेश वाले बटन पे क्लिक करो, आप अपने मेन डीबी के ऊपर आ जाओगे। ठीक है, तो देखो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, जो आपको दो डीबीज यहाँ से दिख रहे हैं ना, देखो एडमिन एंड कॉन्फ़िग, ये आप डेटाबेस यहाँ से भी देख सकते हो कमांड लाइन से भी। जैसे आपको लिखना है शो डीबीज और आपके डेटाबेस यहाँ पे आ चुके हैं। ठीक है, तो एक तो ये वाली कमांड यूज़ कर लो, ये थोड़ी सी मुश्किल है और थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा यूज़र इंटरफेस नहीं है, तो इसको आप बंद ही कर दो, यहीं से ही यूज़ करो। और अगर आपको यहाँ पे कमांड भी यूज़ करनी पड़ जाए ना, तो यहाँ से करो कमांड यूज़। यहाँ पे मैं सेम कमांड लिखूंगा शो डीबीज, देखो, और ये यहाँ पे एक्चुअली फ़ायदा ये भी है कि यहाँ पे आपको ऑटो कंप्लीट इंटेलिजेंस भी मिलती है, और हमारे पास ये दो, दो डेटाबेस आ गए हैं, कलेक्शन और ये। ठीक है, अगर आपको अब इसको कौन सा यूज़ करना है कौन सा यूज़ नहीं करना, कुछ इंपॉर्टेंट कमांड्स होती हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि डेटाबेस के लिए तीन कमांड आती हैं। सबसे पहला शो डीबी हमने ये देख लिए। अब एक आता है कि नया डीबी क्रिएट कैसे करना है, नया नया डीबी डिलीट कैसे करना है। ठीक है, तो अभी मैं आपको बता दूंगा कि नया डीबी क्रिएट कैसे करना है। यहाँ से क्रिएट करना चाहो तो बहुत ही ईजी है आपके लिए, यहाँ से आप डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हो। मान लीजिए कि आपको यहाँ पे क्रिएट करना है यूट्यूब, ठीक है, और थोड़ा सा इसको मैं यहाँ पे नीचे करूँगा और कमांड नीचे नहीं जा रही है। ओके, यूट्यूब हो गया, एक कलेक्शन का नाम भी देना पड़ेगा उसके अंदर। मान लीजिए मैं दे देता हूँ वीडियोस, तो जस्ट क्रिएट करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे एक नया डीबी क्रिएट हो गया है। ठीक है, बट ऑब्वियसली हमें उसकी कमांड भी पता होनी चाहिए कि कमांड कैसे करेंगे। तो सेम चीज़ मैं यहाँ से इसके अंदर एक हमारे पास वीडियो वाली कलेक्शन भी बनी है, कलेक्शन में कुछ डाटा नहीं है, वो हम लोग बाद में देंगे। तो मैं यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ यूट्यूब को। ठीक है, जब आप डिलीट करते हो तो ये आपसे डेटाबेस का नाम मांगेगा, आपको जस्ट सेम डेटाबेस का नाम दे देना जो आपको डिलीट करना है, और ये डिलीट हो गया। अब आप बोलोगे कि ठीक है सेम चीज़ हमें यहाँ से कमांड लाइन के थ्रू भी करके दिखाओ, बिकॉज ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो, हम लोग यहाँ पे आते हैं, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा करता हूँ, यहाँ पे जस्ट सिंपली लिखूंगा यूज़। आपके पास दो डेटाबेस हैं, अगर आप इन पे यूज़ करोगे तो इन डेटाबेस के ऊपर स्विच हो जाओगे, बट मैं एक नया डेटाबेस का नाम लिखूंगा विच इज़ यूट्यूब, एंटर करूंगा। अब मैं यूट्यूब डेटाबेस के के ऊपर आ गया। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ यहाँ से। ठीक है, आप बोलोगे कि ठीक है ये डेटाबेस यहाँ पे आया तो नहीं, इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जब तक एक डेटाबेस के अंदर कोई भी कलेक्शन नहीं होती तो हमें यहाँ पे नहीं दिखता। सो, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मैं कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ यहाँ पे आपको। शो डीबीज करोगे आप तो आपके पास अब दो ही लिस्ट आ रही है यहाँ पे भी, अब स्टिल तीसरा नहीं आएगा जब तक इसके अंदर कोई भी कलेक्शन नहीं होगी। तो आप कभी भी कंफ्यूज मत होना कि यार डेटाबेस बना तो चुके हैं बट वो दिख नहीं रहा है। तो उसके लिए आपको सिंपली एक टेबल क्रिएट करनी पड़ेगी। सो, वो कैसे करोगे आप, basically DB dot create collection, collection बोल रहा है सॉरी मैंने टेबल बोल दिया हो तो लास्ट टाइम, एंड uh, उसके बाद में आप अपनी यहाँ पे टेबल uh, का नाम, लेट्स से कलेक्शन का नाम, लेट्स से मैं यहाँ पे वीडियोस रखता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एंटर करा, ओके हो गया। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो यूट्यूब आ गया। और अब सेम अगर कमांड लाइन यूज़ करके डीबी को चेक भी करोगे तो वो भी आपको मिल जाएगा। मैं सिंपली यहाँ पे यूज़ करता हूँ शो डीबीज, यहाँ पे देखिए अब आपके पास तीन डेटाबेस आ चुके हैं। परफेक्ट। सो ठीक है, अब आप बोलोगे कि ठीक है आपने कर तो दिया बट अब धीरे धीरे डिलीट भी करके दिखाओ। अब मान लीजिए कि आपको यहाँ पे कलेक्शन चेक करने, कितनी कलेक्शन हैं, शो कलेक्शंस लिखो, आपके पास अभी एक ही कलेक्शन है वो आ, आ गई है। अगर आपको ये कलेक्शन, मैं भी एक कलेक्शन और बना देता हूँ ताकि हम डिलीट भी कर पाएँ। मैं यहाँ पे वीडियोस की जगह बना देता हूँ प्ले लिस्ट, playlists. तो मैंने अभी हमारे पास दो, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं, दो कलेक्शन हो जाएंगी। First one is videos and second one is playlist. यहाँ पे अब आपको कोई एक डिलीट करनी है तो सिंपली क्या करोगे आप, यहाँ पे कमांड लिखोगे डीबी डॉट, डीबी डॉट के बाद में आपको जब भी कलेक्शन नेम उसका नाम लिखना पड़ेगा। लेट्स से आप डिलीट करना चाहते हो वीडियोस को, डॉट ड्रॉप, और ड्रॉप बेसिकली एक फंक्शन होता है, तो इस तरीके से यूज करोगे, एंटर करोगे, ये डिलीट हो चुकी है। अब आप इसको रिफ्रेश करो, आपके पास एक ही यहाँ पे टेबल मिलेगी आपको, ये देखिए। और अगर आप इसको यहाँ पे करोगे शो कलेक्शन भी करोगे तो भी आपको एक ही टेबल मिलेगी, शो कलेक्शंस, और यहाँ पे एक ही एक ही है। तो आप बोलोगे ठीक है, हमने टेबल बनाना सीख लिया, कलेक्शन बनाना सीख लिया, कलेक्शन को शो करना सीख लिया, कलेक्शन को ड्रॉप करना भी सीख लिया, अब डेटाबेस को किस तरह से डिलीट कर सकते हैं। ऑल राइट, सो शो डीबीज करके हम लोग डेटाबेस दिखाते हैं। मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कितने डेटाबेस हैं हमारे पास। तीन डेटाबेस हैं, और सिंपली आपको लिखना है यहाँ पे डीबी डॉट ड्रॉप डेटाबेस, और ड्रॉप डेटाबेस के बाद में आपको जस्ट एंटर कर देना है यहाँ पे। तो यहाँ पे डेटाबेस डिलीट हो चुका है। आप बोलोगे कि इसको पता कैसे चला कि कौन सा डेटाबेस डिलीट हुआ है। देखो, जब भी हम लोग यूज करते हैं ना तो एक करंट डीबी होता है। जैसे मैं यहाँ पे डीबी करता हूँ तो अभी के लिए इसको यूट्यूब भी दिखा रहा होगा। तो आप बोलोगे अभी यूट्यूब कैसे दिखा रहा है, बिकॉज वो डिलीट तो हो चुका है बट अभी करंटली हम उसके ऊपर हैं। अभी मैं यहाँ पे यूज एडमिन करता हूँ तो अब मैं अगर डेटाबेस के ऊपर जाऊंगा उसके ऊपर तो हमारे पास यूट्यूब डेटाबेस हमें नहीं मिलेगा। अब मैं डीबी चेक करता हूँ, करंट डीबी, तो यहाँ पे मुझे क्या मिलेगा, एडमिन। तो जब हमने डिलीट करा था ये वाला db dot drop table database, तो उसमें क्या था, करंट डीबी डिलीट हुआ था, और करंट डीबी हमारा कौन सा था उस टाइम, यूट्यूब। तो इस तरीके से हम लोग डेटाबेस वगैरह को डिलीट भी कर सकते हैं। तो हमने बेसिक चीज़ें देख ली किस तरीके से डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। यहाँ से भी धीरे धीरे अभी अगर आपको समझ में ना भी आए हो, कुछ चीज़ें आपको लग रहा है कि यार ये चीज़ें याद करने की जरूरत पड़ेगी, धीरे धीरे और वीडियोस देखेंगे तो उनमें हम लोग और आराम से खुद ही याद हो जाएंगी कमांड्स भी, और ये यूआई टूल है आपका कि किस तरीके से यहाँ पे डिलीट वगैरह कर सकते हैं। ये भी आपके पास एक क्वेश्चन हो सकता है कि टेबल तो हमारे पास यहाँ पे थी, ये प्लेलिस्ट वगैरह वाली और भी हमने बना ली थी, ये तो खैर अभी मैंने डिलीट कर दिया। ऐड इसमें डाटा वगैरह कैसे ऐड करेंगे वो हम लोग नेक्स्ट वाली वीडियो में करेंगे। एक कलेक्शन के अंदर डाटा को ऐड करना, शो करना, अपडेट करना, डिलीट करना, सब का सब बताऊंगा। Thank you so much for watching this video, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Bye bye, take care.